खंडवा में तीन दीन पूर्व शराब के नशे में एक महिला पुलिस कर्मी और पुलिस अधिकरी के साथ छेरचार करने के आरोप में खंडवा के रक्षित निरिक्षक राहूल देवरिया को बर्खास्त कर दिया गया इंदोरेंज के आईजी विवेक शर्मा ने कल शाम को उनकी बर्खास दगी के आदेश निकाले शनिवार रात में उक्त रक्षित निरिक्षक आराय ने शराब के नशे में एक महिला सुबेदार और महिला पुलिस कर्मी के साथ अभधर वेवार किया था इसी की शिकायत पर उन्हें सस्पेंड कर दिया गया था खंडवा की अतरिक्त पुलिस अधिक्षक सीमा अलावा को इस मामले की जाज सोपी गई थी महिला पुलिस अधिकारी की जाज में अधिकारी द्वरा किया गया बर्ताओ सही पाया गया इस जाच रिपोर्ट के आधार पर इंदोर रेंज के महा निरिक्षक विवेक शर्मा ने उन्हें सेवा से बर्खास्त कर दिया अध्रिक्त पुलिस अधिक्षक सीमा अलावा ने गटना के समय पुलिस लाइन में मौजूद साथ महिला पुलिस कर्मियों और पुरुश पुलिस कर्मियों गटना के बारे में बयान लिए साथ ही अन्य तमाम पहलूँँ पर भी उन्होंने जाच की इस जाच में रक्षित निरिक्षक राहुल देवरिया दोरा किये गए बरताओ पूरी तरह सत्य पाए गए। यही जाच रिपोर्ट उनकी बर्खासगी का कारण बनी। इंडोरेंज के महा निरिक्षक विवेक शर्मा ने शाम को उनकी बर्खासगी के आदेश निकाल दिये। राहुल देवरिया घटना के बाद से ही फरार है। टीम भारती नियूज।